लेकर आई हूं मैं बिल्कुल अलग सी रेसिपी अगर कभी भी घर में सबजी खाने का मनना हो या कोई सबजी ना हो तो यह बहुत ही सिंपल से रेसिपी है और इसको फटा-फट बनाए और आज के साथ सर्व करें खाने का एक अलग ही अपना मज़ा होगा तो सबसे पहले मैं मैंने लिया एक कब दही इसमें डाला है नहीं मैं इसको अच्छे से वीट कर लोंगी चुक्ल स्मूज टेक्श्टर आजा है इसका यह देखे चलिए अब हम चलते हैं तर्की की तरफ एक तड़का पैन लिया मैंने उसमें चमस तेल डाला आप इसको देशिगी भी डाल सकत है आधा चमस जीवा एक चमस चॉप कर लेंगे इसको अच्छे सोटे कर लेंगे तक कि इसके घैसन का कच्छा पन में सब्सक्राइए अब मैंने एक ग्रीन चिली डाला यह टोटली ऑप्शनल है आप चैना तो डाल सकते नहीं कर सकते हैं दो रेट चिली तोड़के मैंने ड अब इसमें हम डालेंगे कुछ पॉडर मिसाले जबसे पहले मैंने लिया थोड़ी से यंदी थोड़ा सा लालमेश पॉडर यह कश्मीरी लालमेश पॉडर इसे कलर अच्छा एगा और हाप चमस देने अगाउडर अब फ्लेम को आप करके हम थोड़ा से इसमें बंपिंश अब इस तरकी फुलाक मदेही में आड़ करते हैं अब इसको अच्छे समस कर लेंगे और इसमें डालेंगे यह सारा बंग में जिन्या के बगएर से हर रसपी अधूरी होती है हमारा देही तड़का तयार हो गया है जिसको चलिए शवव कर लेते हैं आप इसको राइस के साथ चपाती के साथ कैसे भी चाया सर्व कर सकते हैं, खाले में बहुत डिलिशिस होता है, तो फ्रेंड्स उन्जॉआए, हापी कुकिंग!